ईमानदार लकड़हारा। किसी गाँव में एक गरीब लकड़हारा रहता था। वह दिन रात मेहनत करता और जंगल से लकड़ियाँ काटकर अपने परिवार का पालन पोषण करता। एक दिन वह नदी किनारे पेड़ पेड़ काट रहा था। तभी उसकी कुल्हाड़ी गलती से पानी में गिर गई। नदी गहरी थी और लकड़हारा उसे निकालने में असमर्थ था। लकड़हारा परेशान होकर बैठ गया और रोने लगा। तभी नदी में से जल देवता प्रकट हुए और लकड़हारे से पूछा, तुम क्यों रो रहे हो? लकड़हारे ने बताया, मेरी कुल्हाड़ी पानी में गिर गई है और वह मेरी रोजी रोटी का एकमात्र साधन है। जल देवता ने नदी में गोता लगाया और सोने की एक कुल्हाड़ी लेकर बाहर आए। उन्होंने लकड़हारे से पूछा, क्या यह तुम्हारी कुल्हाड़ी है? लकड़हारे ने जवाब दिया, नहीं, यह मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। इसके बाद जल देवता ने चांदी की कुल्हाड़ी निकाली और पूछा, क्या यह तुम्हारी कुल्हाड़ी है? लकड़हारे ने फिर से मना कर दिया। अंत में जल देवता ने लकड़हारे की लोहे की कुल्हाड़ी निकाली। लकड़हारा खुश होकर बोला, हाँ हाँ, यह मेरी कुल्हाड़ी है। लकड़हारे की ईमानदारी से जल देवता बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने लकड़हारे को उसकी लोहे की कुल्हाड़ी के साथ सोने और चांदी की कुल्हाड़ी भी उपहार में दे दी। इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है, ईमानदारी हमेशा लाभकारी होती है और सच्चाई का फल मीठा होता है।
दोस्तों, ऐसी ही कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बगल में बेल आइकन अवश्य दबाएँ और कमेंट में बताएँ कि वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।